हेलो, नमस्ते, कैसे हैं आप लोग? preetidiaries में मैं preeti जी आप लोग का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज मैं पटना से अपने ससुराल आ गई हूँ। आपको घर देखकर पता चल रहा होगा कि कि मैं दूसरे जगह आई हूँ। तो जी हाँ, आज मैं आ गई हूँ अपने ससुराल और अभी अभी आई हूँ। आज है नम्मी। आने के बाद मैं अभी कपड़े चेंज करूँगी, तो इसीलिए मैं साड़ी निकाल रही थी। फिर पापा जी ने कहा चाय बनाने के लिए, तो मैं जा रही हूँ किचन में चाय बनाने के लिए। ससुराल में तो होता ही है कि कहीं से भी आइए तो बहू होने का फ़र्ज़ तो निभाना पड़ता है। चाय बनाने के बाद मैं थोड़ा सा अपना बेड ठीक कर लूँगी। वैसे तो मम्मी जी हर चीज़ सही करके ही रखती हैं। यही है किचन मम्मी जी का, जो अपने मम्मी जी यहाँ रहती हैं तो वो अपने हिसाब से सारा सामान सारे बर्तन को रखती हैं। चाय बन चुकी है, अब मैं बेड ठीक करूँगी। बेड आने के बाद, क्योंकि बहुत सारे बच्चे आ गए थे, टप्पू भी खेल रहा था, तो फिर बेड उथल पुथल मचा दी। अच्छा, यहाँ जब मैं साड़ी फोल्ड कर रही थी तो मैंने देखा कि इसमें च्युइंगम लगा हुआ है, क्योंकि अभी बच्चे घर में आए थे और सब बच्चे च्युइंगम खा रहे थे। हो सकता है किसी ने साड़ी में लगा दिया हो, तो मैं वही देखी कि अब मुझे इसे वाश करके रखना होगा। फिर मैं कपड़े फोल्ड करके रख दूँगी। उसके बाद अच्छे से बेड साफ कर दूँगी, बिछा दूँगी अच्छे से बेड। उसके बाद हम लोग सब जाएंगे मेला देखने के लिए। घर में सभी के साथ मैं जाऊंगी। मम्मी जी पापा जी नहीं जाते हैं तो, और वो बाहर का भी कुछ खाते नहीं हैं, तो मैं पहले उनके लिए खाना बना दूंगी, उसके बाद फिर हम लोग सब जाएंगे। टप्पू चाचू के साथ मेला देखने के लिए चला गया। बच्चों में तो बहुत ज़्यादा उत्साह रहता है इस चीज़ का। तो अब चलिए मैं चलती हूँ किचन। अब मैं अपने ससुराल का किचन आप लोग को दिखाती हूँ। यहाँ मैं झींगा की सब्ज़ी बना रही हूँ, कई जगह इसे तोरी भी बोलते हैं, और साथ में आलू गोभी की सब्ज़ी भी बना दूँगी। रोटी बनाने के बाद फिर हम सब मेला देखने के लिए जाएंगे।
तो यही है किचन मेरे ससुराल की मम्मी जी यहाँ रहती हैं और हम लोग तो पटना में रहते हैं, पर मैं बराबर आते रहती हूँ महीने दो महीने में तो दो चार दिन के लिए आ ही जाती हूँ। फिर इतना भी फेस्टिवल होता है, हर फेस्टिवल मैं यहाँ आकर ही सेलिब्रेट करती हूँ, क्योंकि फैमिली में कोई भी चीज़ सेलिब्रेट करने का अपना अलग ही मज़ा होता है और अलग ही उत्साह होता है। मेरे ससुराल का जो फैमिली है बहुत छोटा फैमिली है। हम लोग सिर्फ मेरे सास ससुर देवर मेरे पति और मैं और सिर्फ ए, मेरा बेटा टप्पू, बस इतने ही हैं। मम्मी जी पापा जी और मेरे देवर यहाँ रहते हैं और हम लोग पटना में रहते हैं। और मम्मी जी पापा जी लोग भी हमेशा आते जाते रहते हैं। मेरे हस्बैंड पटना में जॉब करते हैं, इसीलिए मैं पटना में रहती हूँ। मेरे पापा जी यहाँ जॉब करते हैं, इसीलिए वो अभी रिटायर होने वाले हैं कुछ दिनों के बाद, तो वो लोग यहीं पर रहते हैं। प्याज हल्का फ्राई हो जाएगा तो फिर मैं इसमें मसाले डाल दूँ। सब्जी बनाने के बाद रोटी बनाकर फिर हम लोग सब घूमने के लिए चले जाएंगे। हम लोग की फैमिली बहुत बड़ी है, मतलब मेरे जो पापा जी के भाई लोग हैं उन सब का घर एक ही घर सिर्फ अलग अलग है, बरामदा आंगन छत सब एक ही है। तो यहाँ आने के बाद बहुत ही अच्छा लगता है। बहुत सारे फैमिली के साथ रहना, सबसे बातें करना बहुत ही अच्छा फील होता है। तो हम लोग साथ में सब मिलकर कहीं भी जाते हैं घूमने के लिए तो बहुत ही ज़्यादा मज़ा आता है, अच्छा लगता है। तो यहाँ मेरी सब्जी बनने ही वाली है, अब सिर्फ रोटी बनानी बाकी। अभी मेरी शुरुआत है तो मैं ज़्यादा वीडियो नहीं ले पाती हूँ सबके सामने में, थोड़ा थोड़ा सा ही ले पाती हूँ, वो सब मैं आपको दिखा रही हूँ, तो आप लोग मुझे सपोर्ट कीजिए। रात में हम लोग बहुत ही लेट से आए थे, साढ़े ग्यारह बजे हम लोग आए, उसके बाद मैं सो गई थी। अभी मॉर्निंग के नौ बज रहे हैं। नाश्ता बनाने के बाद मैंने नहा लिया और सोचा कि अभी से मैं वीडियो स्टार्ट कर दूं और आप लोगों से कुछ बातें कर लूं। तो ये मेरे ससुराल की छत है, मैंने बताया था ना कि सबका छत एक ही है। तो देखिए यहाँ कितने सारे कपड़े सबने डाले हुए हैं और मैं भी अपना कपड़ा डाल रही हूँ। मैं ससुराल में इसी तरह से घूंघट में रहती हूँ, ज़्यादा लंबा घूंघट नहीं, बस ऐसे ही थोड़ा सा घूंघट लिए रहती हूँ। तो आज का ब्लॉग आप लोग को मेरा ससुराल कैसा लगा तो ज़रूर बताइएगा, मुझे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए।